Hello guys, welcome back to my YouTube channel SKM study a way of success. मैं हूं आपका एजुकेटर शिवम मिश्रा और यहां पर मेरे प्यारे बच्चों आज हम देखेंगे क्लास टेंथ साइंस 2022 के लिए पूरा हम विज्ञान का सिलेबस देखेंगे, एनसीईआरटी पैटर्न के अकॉर्डिंग देखेंगे। लेकिन हाँ, एक बात ध्यान देना, तीस प्रतिशत जो है यूपी बोर्ड में सिलेबस की कटौती 2021 के लिए की गई थी। अभी तक ये निर्धारित नहीं की गई है कि 2022 में कितने प्रतिशत सिलेबस की कटौती की जाएगी। वहीं बिहार बोर्ड में कोई सिलेबस की कटौती नहीं की गई है, ना ही एमपी बोर्ड में कुछ प्रतिशत कटौती की गई थी तीस परसेंट, बट 2022 के लिए भी कोई सिलेबस निर्धारित नहीं किया गया है। बट ये जो मैं यहाँ पे सिलेबस दे रहा हूँ, ये सिलेबस आपका हंड्रेड परसेंट श्योर है आने वाला है। कटौती होगी तो इसमें से कुछ ही सिलेबस कटौती होगी, बाकी यहाँ पे क्लास टेंथ 2022 के लिए पूरा पूरा मैं आपको सिलेबस देने वाला हूँ, तो इसलिए पूरा संपूर्ण वीडियो को देखिएगा और अच्छे से समझाएंगे कि कौन सा इसमें हमारा पर्यावरण से है, कौन सा फिजिक्स से है, कौन सा केमिस्ट्री से है। तो इसमें सबसे पहला अध्याय आता है, वो आता है रासायनिक अभिक्रियाएं एवं समीकरण। क्या आता है? रासायनिक अभिक्रियाएं अभिक्रियाएं एवं समीकरण समीकरण। ये जो पहला आता है यह आपका पहला चैप्टर है किसमें? क्लास टेंथ साइंस में। दूसरा जो आता है वो आता है अम्ल, क्षारक तथा लवण, ये आपका दूसरा है अध्याय। तीसरा इसी में है धातु अधातु, धातु अधातु या फिर एवं है अधातु। जो चौथा चैप्टर है वो है आपका कार्बन एवं उसके यौगिक। क्या है? कार्बन एवं उसके यौगिक। और जो पांचवा है आपका वो है तत्वों का आवर्त वर्गीकरण, तत्वों का आवर्त वर्गीकरण। ठीक है, ये जो हमारे पांच चैप्टर हैं यह पूरे पूरे केमिस्ट्री के हैं, क्लास टेंथ साइंस केमिस्ट्री का सिलेबस है। अब इसके बाद आपका छठवां चैप्टर स्टार्ट होता है। अब यहाँ से बायोलॉजी शुरू होता है। छठवां क्या है? जैव प्रक्रम। और ये आपको सभी मैंने पढ़ा दिया हूँ, एक ही वीडियो में पूरा पूरा मैं कंप्लीट सिलेबस दे दिया हूँ, आप वहाँ से जाके नोट्स बना लीजिएगा, ठीक है ना, पूरा मैं पढ़ा चुका हूँ। जो सातवां हुआ है वह क्या है? नियंत्रण एवं समन्वय, नियंत्रण एवं समन्वय समन्वय। आठवां आपका क्या है? जीव जनन कैसे करते हैं, जीव जनन कैसे करते हैं। नौवां क्या है? अनुवांशिकता एवं जैव विकास। अनुवांशिकता सिकता एवं जैव विकास, यह जो है यह आपका क्या है? बायोलॉजी से सिलेबस है। अब वहीं से आप, आप आपका दसवां जो होता है वो हमारा फिजिक्स से चालू होता है। क्या होता है? प्रकाश का परावर्तन तथा अपवर्तन। क्या है? प्रकाश का परावर्तन तथा अपवर्तन। ग्यारहवा क्या है? मानव नेत्र तथा रंग बिरंगा संसार। मानव नेत्र तथा रंग बिरंगा बिरंगा संसार। बारहवां क्या है? वो है आपका विद्युत। और तेरहवां क्या है आपका? वो है आपका विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव। विद्युत धारा के चुंबकीय चुंबकीय प्रभाव। ओके, वहीं पे जो चौदहवा है वो क्या है? ऊर्जा के स्रोत। चौदहवा क्या है? ऊर्जा के स्रोत। यह आपका पर्यावरण से और ये आपका क्या है? फिजिक्स है। ये आपका फिजिक्स सिलेबस है, पर्यावरण का शुरू होता है। इतना विशेष नहीं, बस आप पढ़ लेते हैं हमारा पर्यावरण। और सोलहवां क्या है? प्राकृतिक संसाधनों का संपोषित प्रबंधन। प्राकृतिक संसाधनों का संसाधनों का संपोषित प्रबंधन प्रबंधन। ओके, तो यह आपका क्लास टेंथ साइंस का सिलेबस है। इसको आप पूरा पढ़ लीजिएगा और मैंने इसको पूरा पढ़ा भी दिया है। इसमें से आपका पूरा मैं बायोलॉजी ख़त्म कर दिया हूँ। और यहाँ पे अगर फिजिक्स की बात करें तो हमारे दो चैप्टर ऑलरेडी हो गए हैं। आज शाम को ये चैप्टर मिल जाएगा, पूरा मैं आपको सिलेबस ख़त्म कर दूंगा। केमिस्ट्री में एक चैप्टर अपलोड कर दिया हूँ, ये सारे चार दिन में आपके ख़त्म हो जाएंगे। तो ये क्लास टेंथ दो हज़ार बाईस के लिए सिलेबस है, इसको आपको पढ़ के ज़रूर जाना है। मतलब पढ़ के तभी तो बोर्ड एग्जाम देंगे। और ऐसे वीडियो चाहे तो चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें। ओके दोस्तों, थैंक यू, जय हिंद।